Hello student, welcome back DK sir classes. ये क्लास ट्वेल्थ English की बोर्ड कॉपी देख लीजिए, बोर्ड एग्जाम में कैसे लिखना है एक एक क्वेश्चन का। ये देख सकते हैं वायरल पेपर 2024 का, ये 2024 का वायरल पेपर है English क्लास ट्वेल्थ का। आज की ये वीडियो में क्लास ट्वेल्थ English 2024 का ये वायरल पेपर का फुल सॉल्यूशन, वो भी बोर्ड एग्जाम की कॉपी पे एक एक क्वेश्चन को कैसे करना है। अगर इसे आप अच्छे से तैयारी कर लेते हैं बाबू तो 98 नंबर लेकर आएंगे English में। तैयारी कर लेना, देख लीजिए 100 में 100 में लिखा होना कि पक्का कर लो, लेकिन किसी किसी बच्चे का बाय the way थोड़ा मिस्टेक भी हो जाए तो 98 किसी से मतलब कि बचेगा नहीं, एकदम सब लोग लाएंगे। तो आज का ये वायरल पेपर 2024 के बच्चों के लिए, जो कि 2 मार्च को, 2 मार्च को धुआं धुआं कर देंगे। तो आज की वीडियो पूरा देख लीजिएगा, आपसे यही रिक्वेस्ट है बाबू, वीडियो को बस शुरू से अंत तक देखना और वीडियो को प्यारा सा एक छोटा सा अपना लाइक कर देना, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए। पूरा एग्जाम भर आपको यहां से हेल्प मिलेगा। और आपको जितने भी मैं पेपर्स करा रहा हूं, पूरा आईएमपी क्वेश्चन सबका फ्री में टेलीग्राम पे नोट्स भी दे रहा हूं, ठीक है, PDF। तो तैयारी रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए बाबू। चलिए धुआं धुआं करने के लिए आप तैयार हो जाइए। देख रहे हैं 2024 का वायरल पेपर, इसका एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन इस बोर्ड एग्जाम की कॉपी पे अभी हम आपको तैयार करा देते हैं। इससे पहले, इससे पहले बहुत बच्चे का मतलब मिस्टेक करते हैं ये कि English की कॉपी जब लिखेंगे तो बोलते हैं कि सर क्या हिंदी में इसमें भरना होता है या English में। तो देखिए मैं आपको फिलअप करके एक एक पॉइंट पे बता देता हूं, अच्छे से समझ लेना क्योंकि एग्जाम काफी नजदीक है, एकदम अच्छे से धुआं धुआं करना है, ठीक है। जैसे कि आपका यहाँ पे पहला नंबर पूछा है कि परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में, इसका मतलब अंकों में कह रहा है तो यहाँ पे अंकों में तो सीधे सीधे लिख लें डिजिट में, जैसे कि यहाँ पे दो दो, यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे जीरो एक चार पाँच तीन दो चार, मतलब दस अंक का रोल नंबर रहेगा, दो दो चार दो छः दो आठ नौ, एक और जीरो लगा दीजिए। सपोज कीजिए कि आपका अंकों में रोल नंबर हो गया डिजिट में, ओवर राइटिंग नहीं करना है, साफ साफ भरना है बाबू, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे परीक्षार्थी के अनुक्रमांक शब्दों में, शब्दों का मतलब कि यहाँ पे English में लिख रहे हैं, English की कॉपी है, तो यहाँ पे English में लिख दीजिए एक एक वर्ड, टू टू दो बार है, यहाँ पे लिख लीजिए टू, फिर क्या है टू, इस तरीके से भी लिखेंगे, फिर जीरो है जीरो, इसके बाद वन है वन, इसके बाद क्या है फोर है, इसके बाद क्या है फाइव है, इसके बाद क्या है बाबू थ्री है, इसके बाद थ्री है, इसके बाद फिर क्या है टू है, इसके बाद फोर है, इसके बाद क्या है जीरो है।
इस तरीके से कर लेंगे ना। देखिए एक एक वर्ड जो है, एक एक वर्ड को यहाँ पे शब्दों में लिख देना है, बस इस तरीके से लिख लेंगे। इसके बाद तीसरा नंबर का है कि विषय एवं प्रश्न पत्र। विषय किस चीज का है? English का है, तो यहाँ पे English लिख लीजिएगा इस तरीके से, English हो जाएगा ना। इसके बाद प्रश्न पत्र वनली लिख लीजिएगा, वनली, ठीक है ना, इसका मतलब केवल होता है। इसके बाद प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक, जैसे कि पेपर कोई मिलता है आपको तो उस पे पेपर पे कोड लिखा हुआ रहता है, जैसे कि 302 जेड के, एम के, डी के, मतलब इस तरीके से रहता है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डी के, सपोज कीजिए कि यही आपका है, ठीक है ना, इस तरीके से भर लेंगे बाबू। इसके बाद 4 नंबर परीक्षा का दिन, सपोज कीजिए कि किस तारीख को है, मंडे को हो, मतलब एग्जाम्पल बता रहा हूँ, मंडे, ठीक, इस तरीके से भर लेंगे। इसके बाद परीक्षा तिथि, और यहाँ पे सपोज कीजिए किस कितने तारीख को, मार्च में है, 2 मार्च को, यहाँ पे 3/2024। अब देखिए 2 मार्च को कौन सा दिन पड़ता है, मंडे पड़ता है या क्या पड़ता है, मतलब कि यहाँ पे डी ए वाई है, मंडे है। इसके बाद ये पूरा मतलब आपको काट कूट नहीं करना है, पेपर में एक ही बार में भरना है साफ साफ। इसके बाद केंद्र का नाम जो एडमिट कार्ड पर रहेगा वो चीज़ यहाँ पर फिलअप कर देना, ठीक है ना। इसके बाद परीक्षा कक्ष संख्या किस रूम में है, 2 नंबर में है तो 2 नंबर, 3 नंबर में है तो 3 नंबर। यहाँ पे डेट डालेगा एग्जामिनर, यहाँ पे आपको कुछ टच नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि कक्ष निरीक्षक का यहाँ पे साइन करना है, आपको टच नहीं करना है। डेट वो भी डाल देगा, आप चाहें तो आप भी डाल सकते हैं, लेकिन इसको नहीं टच करना है। तो इतना कर लेंगे सिंपली। आगे हम बढ़ते हैं हम पेपर को सोल्यूशन देखते हुए। चलिए देखिए क्लास ट्वेल्थ English का ये क्वेश्चन पेपर है। थोड़ा सा मैं इंस्ट्रक्शंस बता दूंगा। बहुत बच्चे गलती ये करते हैं बाबू कि बिना इंस्ट्रक्शन पढ़े हुए क्वेश्चन का सोल्यूशन करना चल देते हैं। तो क्या करना है पेपर में, ये इंस्ट्रक्शन में दिया रहता है। जैसे टाइम 3 घंटे 15 मिनट, 100 नंबर का ये पेपर रहेगा, ठीक है ना, सबको मालूम है। इसके बाद पहला नंबर जनरल इंस्ट्रक्शंस दिया है, सामान्य निर्देश 15 मिनट बच्चों को पढ़ने के लिए कह रहा है इसमें, और सभी प्रश्न करने के लिए बोला है, सभी प्रश्न अनिवार्य है। इसके बाद यानी प्रत्येक प्रश्न के सामने उसका अंक निर्धारित है। मतलब ये तीनों लाइन का मतलब मैंने हिंदी में डायरेक्ट बता दिया आपको, ठीक है ना। इसके बाद आपका पेपर जो आएगा 4 सेक्शन में रहेगा। जो सेक्शन ए रहेगा वो रीडिंग से रहेगा। आप इस सेक्शन में पहले एक नंबर क्वेश्चन को क्या करेंगे बाबू, ध्यान से पढ़ेंगे। चलिए ध्यान दीजिए, करेंगे read the following passage carefully and answer the questions that follow. नीचे दिए गए पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। इसके बाद इसी पैसेज में से प्रश्न पूछेगा, आपको इसका जवाब भी देना है। तो हम आज की इस वीडियो में पूरा कॉपी पे सोल्यूशन इसका बताएंगे। सबसे पहले इस पैसेज को एक बार अच्छे से पढ़ लेना है बाबू, ठीक है। जैसे कि man is a gregarious animal living in society, his neighbours are the people who are immediately around him because of their close proximity and the constant pressure pressure of society. They play a circular role in our lives.
<clears throat> इसके बाद their significance was recognized by Jesus Christ more than 2000 years ago when in one of the 10 commandments he said. इसके बाद कॉमा है। इसके बाद ध्यान दीजिएगा क्या लिखा है कि love the neighbour as thou love God. अब इसके बाद लिखा है कि it subscribes to the view that God is present in all human beings. By loving our neighbours we should not only have peace and happiness but would also come closer to God. इसके बाद जस्ट एज लव बट गेट्स, इसके बाद love similarly if we show love and compassion, यहाँ पे कंपैशन है to our neighbours they are bound to, यहाँ पे देखिए रेसिप्रोकेट। इसके बाद full stop, this relationship can bring about immense joy and happiness in our lives for they are always at hand. इसके बाद to help us in our hour of need in today's, अब लिखा है heavily mobile and competitive society our friends are, यहाँ पर relatives are rarely available near our place of residence of, um, sorry are around us when we need them the most. अच्छे से पढ़ना है पहले पूरा। <clears throat> इसके बाद लिखा है it is in these trying times that the help and assistance, यहाँ पे लिखा है of our immediate neighbours comes as a boon to us. It is therefore of, यहाँ पे लिखा है paramount importance that we have good and friendly relations with our neighbours. इसको बढ़िया से आपने पढ़ लिया। कौन कौन सा वर्ड, वर्ड है, मतलब हार्ड वर्ड है, जिससे कि यहाँ पे दिया है कंपैरिजन, इसके बाद हैप्पीनेस, कॉम्पिटिटिव हो गया, नेबर्स हो गया, असिस्टेंस हो गया, इस तरीके के वर्ड जो आपको है याद हो गए। अब यहाँ पे प्रश्न पूछेगा, आपको ट्रिक बताता हूँ कैसे तैयार करना है इसको, ठीक है। पहला number, why is man called a gregarious animal, यानी कि जो मनुष्य है वो मिलनसार प्राणी क्यों कहलाता है। तो यहाँ पे लिखा है कि man is a gregarious animal living in a society. कह सकते हैं कि मनुष्य मिलनसार प्राणी इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो समाज में रहता है, मिलजुल के रहता है समाज के साथ, इसलिए मिलनसार प्राणी कहलाता है। चलिए बाबू, एक एक प्रश्न का मैं आपको बोर्ड एग्जाम की कॉपी पे बताता हूँ। सबसे पहले आपका सेक्शन ए रीडिंग से कैसे लिखना है, चलिए ध्यान देना मेरे प्यारे स्टूडेंट, आप सबके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ, आप लोग भी ध्यान दीजिएगा। आप ही लोग के लिए मैं इतना, अ, मेहनत करके लिखा हूँ ताकि आप लोग अच्छे से तैयारी करें और वीडियो को प्यारा सा छोटा सा लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। सबसे पहले सेक्शन वाइज करेंगे बाबू, कॉपी में लिखेंगे, ये देखिए ओरिजिनल कॉपी है, ठीक है, ओरिजिनल कॉपी ऐसा ही आपका आएगा।
सेक्शन ए रीडिंग लिख लीजिएगा। क्या लिखेंगे बाबू? सेक्शन ए रीडिंग, और इसके बाद नीचे लिखेंगे क्वेश्चन नंबर वन और कॉमा लगा के ए एन एस आंसर हो जाएगा। इसका मतलब कि प्रश्न संख्या एक का हम आंसर दे रहे हैं। जितने भी एक नंबर प्रश्न में उत्तर रहेंगे A B C D E, यानी कि पांच है ना, पांचों का यहाँ पे आंसर आपको बताएंगे बहुत सटीक तरीके से। पहले लिखा है कि why is man called a gregarious animal, इस प्रश्न का आंसर इसी में, इसमें से बना के लिखना है। जैसे लिखेंगे यहाँ पे पहला number answer number one A कि man is gregarious animal called because he is living in a society and related with, यहाँ पे देखिए नेबर्स। इसका मतलब कह रहा है कि मनुष्य एक मिलनसार प्राणी है क्योंकि वह अपने समाज में रहता है और अपने पड़ोसियों के साथ मिलजुल के रहता है। इतना आराम से लिख लेंगे ना, कुछ है नहीं इसमें, अच्छे से बस लिखते चलना है। आगे चलिए, यहाँ पर अगला प्रश्न क्या बोला है बाबू, यहाँ पे देखिए कि what circular, circular role do our neighbours play in life, अपने जीवन में पड़ोसियों के साथ क्या हमें सर्कुलर रोल निभाना चाहिए। यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिएगा, एक एक प्रश्न आप सबके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। बी नंबर का our neighbours play a circular role in our life, हमारे जो पड़ोसी हैं वो अपने जीवन में इस तरीके से सर्कुलर रोल निभाते हैं कि दे आर वेरी क्लोजर, वे हमारे काफ़ी करीबी होते हैं and help in our needs, और हमारे ज़रूरतों में मतलब सहायक होते हैं। ठीक है, इस तरीके से लिख लेंगे ना, ज़्यादा नहीं, इसी में है सभी का। यहाँ पे सभी प्रश्नों का लिखा है, एकदम आंसर आराम से लिख देंगे बना बना के इसी में से। अगला प्रश्न है बाबू कि how is loving our neighbours equal to loving God. कह रहा है कि क्या हम, मतलब कि हाउ कैसे, मतलब जितना हम लोग अपने भगवान से प्रेम करते हैं, मतलब वैसे ही अपने पड़ोसियों से प्रेम करते कर सकते हैं उसी के बराबर। यहाँ पे इसका आंसर देखिए तीन नंबर का, सी नंबर यही है कि loving our neighbours is equal to loving God. देखिए जितना हम लोग अपने पड़ोसियों से प्रेम करते हैं उतना भगवान से भी करना चाहिए, बिकॉज क्योंकि we should not only have peace, क्योंकि हमें केवल एक शांति ही नहीं एंड हैप्पीनेस खुशियां नहीं चाहिए, but would also come closer to God, क्योंकि वे हमारे भगवान के ही जैसे करीबी होते हैं। यही सब हमें नहीं प्रदान करते, वे भगवान के ही जैसे होते हैं अतिथि के रूप में। चलिए अगला प्रश्न देखिए बाबू, यहाँ से अगला प्रश्न इसमें देखिए क्या लिखा गया है, डी नंबर कि why is it good to have friendly relations with our neighbours, यानी कि कह रहा है कि गुड टू हैव फ्रेंडली यानी कि मित्रता रिलेशंस अपने रिश्तेदारियों से विद our neighbours, अपने पड़ोसियों के साथ। तो यहाँ पे इस प्रश्न का उत्तर यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चार नंबर लिखेंगे कि इट इज़ गॉड, यह भगवान होते हैं, to have friendly relations with our neighbours, जो हमारे रिश्तेदार और पड़ोसी होते हैं, because they help in our needs, क्योंकि वे हमारे जो ज़रूरतमंद कार्य है उसमें क्या करते हैं, सहायता करते हैं। आगे प्रश्न चलेंगे ई नंबर। ई नंबर का देखिए पहला, which word in this passage mean close closeness. इस पैसेज में क्लोजनेस का मतलब क्या होगा जो इसी से मिलता जुलता हो, क्लोज क्लोजनेस। तो यहाँ पे क्लोजनेस का मतलब प्रोक्सिमिटी हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए ई नंबर का पहला है बाबू, ई नंबर का पहला है इसमें, तो क्या लिखेंगे, प्रोक्सिमिटी, क्योंकि प्रोक्सिमिटी इस पैसेज में दिया है ऑलरेडी, ठीक है। देखिए प्रोक्सिमिटी इसी में हमने अभी पढ़ा है <clears throat> इसमें यहाँ पे देखिए प्रॉक्सिमिटी ना उसी क्लोजनेस का मतलब यही है, क्लोजनेस का मतलब दोनों का अर्थ एक ही होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे दो नंबर की which word in the passage opposite often, often जो है इस ऑफ्टेन का अपोजिट क्या होगा जो पैसेज में दिया हो, तो अपोजिट जो होगा इसका रियरली है, रियरली क्योंकि इसमें दिया है, ठीक है ना, पैसेज में अच्छे से समझ लीजिए, आपको एक एक प्रश्न का उत्तर इसमें मिल जाएगा। रियरली भी दिया है, दिखा देते हैं आपको, इसमें रियरली भी आपको मैंने कहीं अभी हम लोग पढ़े थे ना, इसलिए बोला कि आप लोग ध्यान दीजिएगा एक एक वर्ड पे, अब खोजना पड़ेगा थोड़ा, आप लोग अच्छे से यहाँ पे देखिए रियरली है ना, तो यही है इसका मतलब अपोजिट इसका, ठीक है, अपोजिट हो जाएगा ऑफ्टेन का। इसके बाद तीसरा है कि what does the phrase at, at hand, at hand का फ्रेजेस वर्ड क्या होगा जो इस पैसेज में दिया गया, लिख लेंगे ना यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा इसका आंसर। तो इस तरीके से आपका पंद्रह नंबर का पैसेज कंप्लीट हो गया। कितने नंबर का बाबू, सेक्शन ए में जो है पैसेज था ये पंद्रह नंबर का कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम आगे बात करेंगे सेक्शन बी। सेक्शन जो बी है काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर दो, write an article any one of the following topics in about hundred to fifty words. कह रहा है कि नीचे दिए गए किसी एक टॉपिक पे आप आर्टिकल लिखिए जो कि शब्द की सीमा भी सौ से पचास के अंडर में होना चाहिए। ये दस नंबर का टॉपिक है जिसे दिया है India a land of natural beauty, Bharat प्रकृति का मतलब सौंदर्य है, कह सकते हैं कि भारत जो है प्रकृति का सौंदर्य है, कह सकते हैं कि। इसके बाद joint family system need of the hour. इसके बाद तीसरा है माई प्लान्स फॉर फ्यूचर, इस पे या किसी एक टॉपिक पे आप आर्टिकल लिख सकते हैं। चलिए मैं आपको बता देता हूं कि माई प्लान्स फॉर फ्यूचर पे आप आर्टिकल कैसे लिखेंगे, क्योंकि दस नंबर का ये टॉपिक है बाबू, समझ लेंगे ना तो अभी इजली आएगा पेपर में, आना तो फिक्स है, तय है, तो अच्छे से तैयारी कर लीजिए। देखिए सबसे पहले आपको सेक्शन डालना है, क्या बाबू, सेक्शन बी राइटिंग, इस तरीके से लिख लेंगे ऊपर।
सेक्शन बी स्टार्ट हो रहा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो, आंसर नंबर सी, क्योंकि हम कौन सा प्रश्न कर रहे हैं, सी नंबर का, दो नंबर का सी कर रहे हैं, माई प्लान्स फॉर फ्यूचर का कर रहे हैं। तो यहाँ पे लिख देंगे कि माई प्लान्स फॉर फ्यूचर इसी को कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए इसके बारे में आपको लिखना कैसे, बहुत बच्चे गलती कर देते हैं बाबू, तो आपको समझा देते हैं कैसे लिखना है। आप तैयारी कर लीजिए। माई प्लान्स, मेरा योजना जो है फॉर फ्यूचर, यानी कि मेरा भविष्य की योजना क्या है, इसके बारे में आपको पेपर में पूछेगा, तो तैयारी रखेंगे तो आराम से लिखेंगे। लिखेंगे पहले कि everyone wish to success in life, प्रत्येक लोगों की इच्छा होती है कि अपने जीवन में सफल बने, है ना। अब देखिए for that one must have a definite goal, a future plan, मतलब लगभग सभी को एक अपने जीवन में मतलब फ्यूचर प्लान यानी कि भविष्य के फ्यूचर में एक निश्चित क्या होता है, लक्ष्य होता है कि I have a future plan, कि मेरे पास क्या है, फ्यूचर का प्लान है। फ्रॉम माय चाइल्डहुड, बचपन से ही, मेरे बचपन से ही I cherished a design to be a doctor, मतलब मुझे बचपन से ही एक चेरिस्ट का मतलब डिजाइन का एक डॉक्टर बनने की क्या थी, मतलब कि अभिलाषा थी। Many people in our country die years for want of proper treatment, यानी कि मेनी पीपुल, बहुत सारे लोग, इन आवर कंट्री, हमारे देश के, हमारे देश के बहुत सारे लोग डाई मर रहे हैं ईयर्स यानी वर्षों से, for want of proper treatment, यानी उचित मतलब ट्रीटमेंट न होने के कारण, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे poor people of the village, गांव के गरीब लोग, पुअर पीपुल ऑफ विलेज, गांव के गरीब लोग suffer most in all this, इन सभी से मतलब गुजर रहे हैं कठिनाइयों से। आई हैव डिसाइडेड, मैं निर्णय किया हूँ, टू बी ए डॉक्टर की मैं एक डॉक्टर बनूंगा। इतना लिखेंगे बाबू अपने फ्यूचर के बारे में, आप जो भी बनना चाहते हैं लिख सकते हैं। अब देखिए now I am preparing myself for this, इस चीज के लिए मैं अपने आप को खुद को तैयार कर रहा हूँ। फ्रॉम क्लास इलेवेंथ, जो कि कक्षा ग्यारह से, I have been study in the science, मैंने कक्षा ग्यारह में ही साइंस से, ए, मतलब ग्रुप से ही क्या कर लिया था, एडमिशन करा लिया था। विद बायोलॉजी, किस चीज़ का, बायोलॉजी से। I am trying hard to improve my result, और मतलब कि मैं अपने परिणाम की मतलब में काफ़ी मतलब कि कोशिश करके और सुधारने की कोशिश कर रहा हूँ। So that I can get a chance in medical college, इसलिए कि मुझे एक मेडिकल कॉलेज में क्या मिल सके, मौका मिल सके। इसके बाद आफ्टर पासिंग एमबीबीएस, एमबीबीएस मतलब पास करने के बाद I will try to treat poor people, मैं मतलब कि गरीब लोगों की कोशिश करूंगा मतलब ट्रीट करने का, ठीक है ना, इलाज करने का, विदाउट एनी फीस, बिना पैसे की, ठीक है। इसके बाद लिखेंगे बाबू, देखिएगा इन दिस वे, इस तरह से I want to serve my country man, इस तरीके से मैं अपने देशवासियों को या देश के लोगों की सेवा कर सकता हूँ।
करना चाहता हूँ, कह सकते हैं। I know, मैं जानता हूँ, very well that my parents, मैं जानता हूँ कि मेरे माता पिता बहुत अच्छे हैं, will support मी, मुझे और क्या करेंगे, सपोर्ट भी करेंगे। इतना लिख देंगे, ज़्यादा भी नहीं लिखना है क्योंकि 100 से 150 शब्दों के अंदर में ही लिखना है। तो ये हो जाएगा आपका आर्टिकल बाबू, ठीक है। इसके बाद कह रहा है तीन नंबर क्वेश्चन की write a letter to the editor of a national national daily to show your concern on growing use of disposable wares. इस पे लिख लीजिए आप, मतलब लेटर दस नंबर का है या नीचे भी दिया है आर के रूप में कि write a letter to the principal of your school to complain against the shortage of latest sport magazine in library. इस पे दोनों में से किसी एक पे आपको लिखना है। तो इस तीन नंबर का कैसे लिखेंगे देखिए, मतलब कि तीन नंबर वाला ही बता देता हूं कि write a letter to the editor of a national daily to show your concern on growing use of disposable ware. देखिए लेटर लिखते समय क्या क्या सावधानियां बरतनी है। सबसे पहले बाबू क्वेश्चन नंबर तीन लिख लेंगे इस तरीके से, क्योंकि तीन नंबर कर रहे हैं। सबसे पहले लेटर लिखते समय सब्जेक्ट पे ध्यान देना है। एग्जामिनर जो कॉपी चेक करेगा ना, सब्जेक्ट देखेगा किस सब्जेक्ट पे ये लेटर लिखा गया है, तो ये सब्जेक्ट ध्यान देके आपको लिखना है। मैं बताऊंगा अभी। सबसे पहले आपको एड्रेस लिखना है कॉर्नर में किसी भी, <clears throat> जैसे कि रॉयल सोसाइटी से लिखा जा रहा है, लखनऊ से, दिसंबर सत्रह दो हज़ार बाईस। इस तरीके से कोई भी डेट लिख सकते हैं, कोई अलाउ नहीं है कि यही लिखेंगे, है ना, बढ़िया से। और तब से यहाँ से स्टार्ट करेंगे द एडिटर, क्या लिखेंगे बाबू, द एडिटर, कमा लगा के इस लाइन में नहीं लिखना है, नीचे आना है। आई टाइम्स लखनऊ, मतलब ये जो है संपादक कौन सा है, आई इंडिया टाइम्स लखनऊ के थ्रू ये लिखा जा रहा है। अब किस सब्जेक्ट पे किस टॉपिक पे लिखा जा रहा है, जिस सब्जेक्ट लिख देंगे ब्लैक पेन से, बोर्ड एग्जाम में भी ऐसे ही growing use of disposable wares के बारे में ये पत्र लिखा जा रहा है, इसी मतलब कि टॉपिक पे हम लिख रहे हैं, ऐसे ही आपको लिख के आना है, ठीक है। आगे देखिए इंपॉर्टेंट है, इसको बढ़िया से पढ़ लेना। लिखेंगे कि मैडम, मैडम को लिख रहे हैं या मैडम लिख लीजिए, या सर को भी लिख रहे हैं तो सर भी लिख सकते हैं, कोई इसमें मतलब कि बड़ी बात नहीं है। चलिए अब यहाँ पे देखिए लिखेंगे मैडम और कमा लगा देंगे, क्या लिखेंगे, the growing use of disposable waste in a concern to society. हमारे समाज में बढ़ते हुए डिस्पोजेबल वेस्ट को, कंसर्न को क्या कर रहा है, मतलब बेकार करता जा रहा है, एंड इन्वायरमेंट जो हमारा वातावरण है इसको। इसके बाद लिखेंगे सिंगल यूज इंक्रीजेस, मतलब कि single use increases the quali यहाँ पर देख quantity of waste that is not recycle. यहाँ पे कह रहा है कि इसको एक चीज फेंक दे रहे हैं तो वहां से रिसाइकल कर ले रहा है। इन एडिशन टू दिस, Increased use of plastic worsens, यहाँ पे देखिए द कंडीशन, इतना लिख लेंगे बाबू, आराम से लिखना है इसको पूरा अच्छे से, एक एक मतलब कि लाइन को समझते हुए, ज्यादा भी नहीं लिखना है, जितना दिक्कत है उतना ही लिखेंगे। इसके बाद लिखेंगे the problem arise due to a sick sorry a lack of management which problem, यहाँ पे देखिए विच, यहाँ पे नीड्स है, सॉरी सॉरी विच के बाद नीड्स टू बी, यहाँ पर देखिए करेक्टेड, यहाँ पे देखिए इमीडिएटली, इसके बाद फुल स्टॉप लिख लेंगे। इसके बाद लिखेंगे else the health, health problems will, इसके बाद इंक्रीज, कॉमा लगा लीजिएगा, मतलब सटीक से लेटर लिखा जाता है, जहां यूज करना है कॉमा का कॉमा लगा लीजिए, ठीक है ना। फिर लिखेंगे which may turn lethal in future, इसके बाद फुल स्टॉप लिखेंगे hope this letter bring light to be the topic and help in, यहाँ पे देखिए acknowledgement of this issue by the government. अब इस इतना लिख लेंगे अपना मतलब प्रॉब्लम। इसके बाद लिखेंगे थैंक यू, धन्यवाद आपको। इसके बाद योर मतलब ट्रूली, यहाँ पे अपना नाम नहीं लिखना है, एग्जाम टाइम में आपको एक्स वाई जेड लिख देना है, बस बस इतना लिख देंगे, आराम से आपका लेटर कंप्लीट हो जाएगा। स्क्रीनशॉट मारना है तो मार सकते हैं बाबू, एकदम आराम से। इसका PDF भी हम आपको देने वाले हैं। चलिए आगे ग्रामर सेक्शन में चलते हैं। <clears throat> देखिएगा चार नंबर की choose the correct options to answer the following questions. नीचे दिए गए प्रश्न का आपको क्वेश्चन में जो दिया है ऑप्शन, इसको चूज कीजिए। The absence of government in country is called, जिस देश में, जिस देश में सरकार की अनुपस्थिति, अनुपस्थिति होती है उसको क्या बोलते हैं? मोनार्ची, एनर्जी और अराजकता। यहाँ पे लगा लीजिए उसको। देखिए यहाँ पे तीन नंबर जो है एक दो इस तरीके से दिया है, तीन चार इस तरीके से, मतलब उससे मतलब नहीं है, मेन वर्ड जो है वो याद होना चाहिए। इसके बाद द फ्रेज इंचीज इन इंचिंग वर्ड्स का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे to have an itchy feeling, इसके बाद कह रहा है टू मेजर समथिंग, इसके बाद है तीसरा to move slowly in direction, ये हो जाएगा तीसरा नंबर इसमें भी। अभी हम कॉपी में इसको लिख के बताएंगे, बढ़िया समझ लीजिए बाबू। <clears throat> यहाँ पे आ जाइए, देखिए पहले लिख लेना सेक्शन सी ग्रामर, इस तरीके से सेक्शन नया वाला स्टार्ट करेंगे तो नया पेज से सेक्शन सी ग्रामर, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर, इसके बाद आंसर। अब देखिए चार नंबर प्रश्न किए थे ना, चार नंबर का ए नंबर में ए नंबर सही था, अनारसी लगाए थे। इसके बाद चार का B to move slowly in a direction, यही ना। इसके बाद चौथा का सी स्कैंटी, यहाँ पे अभी तो पढ़ाया भी नहीं इसका, चलिए पढ़ा देते हैं, कोई बात नहीं, ध्यान दीजिएगा, एक एक क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा।
The synonym of meagre, meagre का यहाँ पे सिनोनिम बताइए, पर्यायवाची पूछा है, तो यहाँ पे स्कैंटी हो जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कि यही होगा स्कैंटी, क्योंकि मर्ग्रे और स्कैंटी का जो सिनोनिम होता है सेम एक ही चीज है। इसके बाद D number, one should do his duty, इस सेंटेंस में correct which word in sentence in an error, क्या गलती है, वन शुड do his नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे तीसरा नंबर जो यहाँ पे दिया है ऑप्शन हिज, ये गलती है। इसके बाद the antonym of barren, barren का यहाँ पे फर्टाइल होगा, यहाँ पे देखिए F E R T I L E पहला ही सही है। इस तरीके से आप पूरे क्वेश्चन का आंसर रिप्रेजेंट कर देंगे। चलेंगे आगे पांच नंबर क्वेश्चन पे, change any one of the following in, uh, indirect speech. ये देखिए दो प्रश्न दिया है डायरेक्ट में, इसको इनडायरेक्ट में चेंज करना है, लेकिन किसी एक को करना है। जैसे I said don't waste your time, मैं कहा कि अपना समय बर्बाद मत करो, इसको इनडायरेक्ट में चेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर पांच आंसर लिख लीजिएगा। अब तब से क्या लिखेंगे भाई कि आई एडवाइस, यहाँ पे एडवाइस दिया जा रहा है कि अपना समय बर्बाद मत करो। आई एडवाइस कनेक्टर जोड़ दीजिएगा। यहाँ पे देखिए him not to waste his time, इतना कर लेंगे ना, आराम से समझते हुए चलिएगा। अब देखिए यहाँ पे ये इसको कीजिए या उसको कीजिए, किसी एक को करना है, ठीक है। अब इसके बाद बी नंबर में चलेंगे, combine any one of the following as directed. तो यहाँ पे देखिए इसका भी मैं बता देता हूँ solution. My teacher said to me, मेरे अध्यापक मुझसे कहे कि you can send your application online too, आप एप्लीकेशन जो है अपना ऑनलाइन के थ्रू भेज सकते हो। तो यहाँ पे लिखेंगे कि my teacher told me, connector told जुड़ेगा, ठीक है। My teacher told him, him हो गया दैट, यहाँ पे देखिए कनेक्टर दैट, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे कनेक्टर तो दैट जोड़ेंगे क्योंकि यहाँ पे सेंटेंस के अनुसार चलेंगे कि my teacher told him, him हो जाएगा connector that he could send, send हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सेंड के बाद हिज एप्लीकेशन ऑनलाइन टू, बस यही चीज कर देना है, आगे कुछ नहीं है। इसके बाद combine any one of the following directed, यहाँ पे कंबाइन करना है, दो चीज दिया किसी एक को। I can give you a dress, मैं आपको एक पोशाक दे सकता हूँ। My mother gifted it to me, जो कि मेरी माँ ने मुझे ये गिफ्ट किया था। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में चेंज कर लेना है। डू इट लीव इट, इसको कंपाउंड में करना है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इसको किसी एक को कर लेना। जैसे बी नंबर का बता देता हूँ कि आई कैन गिव, यहाँ पे देखिए give you a dress which my mother gifted it to me, इसको कर लेंगे इस तरीके से। C number change any one of the following directed, जैसे आई कैन डू इट, इसको पॉसिव वॉइस में चेंज करना है। दूसरा दिया गया this is the most effective remedy for this dress, इसको कंपैरेटिव में चेंज करना है। तो आराम से एक्टिव पैसिव कर लेंगे। एक्टिव में दिया आई कैन डू इट, इसको कर लेंगे। यहाँ पे देखिए it can be done by me, कर लेंगे आराम से। इसके बाद Correct any one of the following sentence, you are senior than me, और दूसरा है कैटल्स आर ग्रासिंग, तो एक नंबर कर देते हैं, लिखेंगे you are senior than me, than की जगह टू यूज कर लेंगे, बस जो सही था इसको यूज करेंगे। इसके बाद यहाँ पे use any one of the following pairs of words in your own sentences to make difference in their meaning. यहाँ पे कह रहा है कि जो दो दिया गया है रिफ्यूज, रिफ्यूग, इसमें से किसी एक को कीजिए, यहाँ पे सेल दिया है, सेल सेल, तो किसी एक को करना है इसमें से, तो पहले नंबर कर देता हूँ, जैसे कि सेल के बारे में बता देता हूँ। सेल, सेल का यूज करना है वाक्य में प्रयोग के जैसे ही कि मोहन इज सेलिंग ट्वाइस, इस सेल का मतलब बेचना होता है, इस सेल का मतलब ऊतक। Human body is made of cells, मनुष्यों का जो शरीर है ऊतकों से बना है। इतना लिख लेंगे बाबू, वाक्य में प्रयोग करना था। अब चलिए आगे लेकर चलते हैं। यहां से ये देखिए, ये है आपका छह नंबर ट्रांसलेशन, ट्रांसलेट करना, इसको फाइव नंबर मिलेगा। देखिए इसको अच्छे से आप पढ़ लेंगे, इसका ट्रांसलेशन इजीली आप आराम से करिएगा, ठीक है। इसके बाद मैं अगला वीडियो में सेक्शन डी से लिटरेचर्स लेके आऊंगा, पूरा प्रश्न उत्तर, दीर्घ उत्तरीय, लघु उत्तरीय, जो भी स्टेंजा है इसका सोल्यूशन। ये थोड़ा लंबा वीडियो हो सकता है क्योंकि अभी आगे भी पढ़ना है। तो आप कहते हैं कि सर इसका पूरा सेक्शन डी लेकर आइए, तो आप लोगों को प्यारा सा एक लाइक करना होगा। चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि डी सेक्शन लेके आएंगे तो सबसे पहले आपको दिखेगा, ठीक है। बेल आइकन प्रेस करके रखना और कमेंट में कीजिए कि सर सेक्शन डी लाइए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।